Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको three piece princess cut blouse की cutting बताने वाली हूँ। तो blouse के लिए यहाँ पे मैंने 80 सेंटीमीटर blouse का पीस लिया है। तो सबसे पहले कपड़े को हमें इस तरह से लंबाई में खोलना है, दोनों साइड इसकी किनार है और इसको हमें इस तरह से पकड़ के फोल्ड करना है। यहाँ पर कपड़े को मैंने डबल फोल्ड 11 इंच पर किया है। अब हम इसके पहले बैक पार्ट की cutting करेंगे। तो ऊपर की साइड में जो ये किनार वाला हिस्सा है उसको हटाना है, तो एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और इसके बाद हमें शोल्डर का निशान लगाना है। तो यहाँ मेरे मेज़रमेंट में शोल्डर आ रहा है सवा सात इंच। तो अब इसमें से हम अगर पीछे डीप नेक बनाते हैं तो हमारा जो शोल्डर होता है वो कम करना होता है, और अगर पीछे की साइड हम बॉट नेक बनाते हैं या कॉलर वाला नेक बनाते हैं तो उसमें हमें इसको पूरा जितना भी सवा सात इंच शोल्डर है वो रखना होता है। तो यहाँ पे मैं पीछे की साइड डीप नेक बना रही हूँ, तो सवा पाँच इंच पर मैं इसमें शोल्डर का निशान लगा रही हूँ। तो जितना भी आपका शोल्डर हो उसमें दो इंच कम करके निशान लगाना है और जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही आर्म होल का निशान लगाना है। और अब इसके बस्ट साइज का निशान लगा देंगे, तो साढ़े आठ इंच पर बस्ट साइज का निशान लगाना है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हमें सिलाई के लिए मार्जिन का लेना है। अब हमें आर्म होल को गोलाई देनी है, तो कोने से डेढ़ इंच पर एक निशान लगाना है और इस तरह से इसको गोलाई देनी है। फिटिंग वाले निशान तक इसको मिलाना है और जो मार्जिन वाला निशान है वहाँ तक ये सीधा रहता है। और अब इसकी लंबाई का निशान लगाएंगे, तो यहाँ पे रेडी size मुझे 14 इंच चाहिए, तो मैं इसमें आधा इंच प्लस करके निशान लगा रही हूँ। तो blouse की आपकी जितनी भी लेंथ हो उसमें आधा इंच प्लस करके निशान लगाना होता है। और अब नीचे की साइड एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और नीचे की साइड में भी हमें जितना बस्ट size था साढ़े आठ इंच और प्लस डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन का वो निशान लगा देते हैं और दोनों निशानों को ऊपर तक सीधा मिला देते हैं। अब पीछे की साइड एक डार्ट आती है, तो वो कितनी आएगी, वो आती है कमर के हिसाब से। तो यहाँ पे कमर का size है अट्ठाईस इंच, तो उसका चौथा हिस्सा होता है सात इंच। और जो हमने ये निशान लगाया है साढ़े आठ इंच पर है, तो दोनों का जो डिफरेंस है वो डेढ़ इंच का है, तो डेढ़ इंच की डार्ट आएगी। तो फोल्डिंग साइड से चार इंच पर एक निशान लगाना है और अब ऊपर से इंची टेप को इस तरह से रखना है और दस इंच पर एक निशान लगा देना है और इसको सीधा नीचे तक मिला देना है। तो ये डार्ट का हमने निशान लगाया। अब डार्ट के नीचे से चौड़ाई रखनी है, वो डेढ़ इंच रखनी है। तो डेढ़ इंच को हमें बीच में रखना है इस तरह से और दोनों साइड इस लाइन के दोनों side point seven five, point seven five यानी three fourth inch, three fourth inch दोनों तरफ निशान लगा देना है कि डार्ट की चौड़ाई डेढ़ इंच है और इसको तिरछा इस तरह से मिलाना है। और अब blouse के गले की चौड़ाई का निशान लगाना है, तो यहाँ पे ढाई इंच गले की चौड़ाई रखनी है और इसकी लंबाई दस इंच रखनी है और नीचे की साइड से गले की चौड़ाई तीन इंच रखनी है और इसको ऊपर तक मिला देना है।
और अब इस कोने में से गले को हल्की सी गोलाई देनी है, करीब आधा इंच की ये गोलाई देनी है। और अब इसकी हम cutting कर लेते हैं। अब यहाँ पे blouse के बैक पार्ट की cutting हो चुकी है। अब हम इसकी फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। अब blouse में हम आगे की साइड हुकाई रखने वाले हैं तो आगे की तरफ हमें वन फोर्थ इंच कपड़ा इस तरह से साइड में एक्स्ट्रा लेना है। तो वन फोर्थ इंच का निशान लगाकर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और अब इसके शोल्डर का निशान लगाएंगे तो साइड में जो वन फोर्थ इंच छोड़ा है उससे हमें एक्स्ट्रा सवा पाँच इंच पर निशान लगाना है, यानी कि उसको हमें किसी भी मेजरमेंट में उसको काउंट नहीं करना है। और आर्म होल को भी हमें सवा पाँच इंच ही लेना है। और अब बस्ट साइज का निशान लगाएंगे तो पीछे की साइड हमने साढ़े आठ इंच पर बस्ट साइज का निशान लगाया तो, तो आगे की साइड आधा इंच प्लस करके लगाना है, यानी नौ इंच पर, और डेढ़ इंच मैंने ये सिलाई का मार्जिन लिया है। और अब इस आर्म होल की गोलाई देनी है तो कोने से सवा इंच पर एक निशान लगाना है और आर्म होल को गोलाई देनी है। अब गले की चौड़ाई यहाँ पे ढाई इंच लेनी है, पीछे की साइड भी ढाई इंच ही ली थी। और गले की लंबाई यहाँ पर मैं साढ़े छः इंच ले रही हूँ, आप कम करना चाहते हो तो छः इंच भी कर सकते हो। और इसको नीचे की साइड से अब पौने तीन इंच पर एक निशान लगाना है और इसको ऊपर तक मिला देना है। और इसके बाद गले को हमें हल्का सा कर्व देते हुए इस तरह से गोलाई देनी है। और अब हमें इसकी लंबाई का निशान लगाना है। तो लंबाई का निशान हम जो आड़ या तीरा बोलते हैं वो कितने पे कट होता है हमारे blouse में, तो आप अपने blouse से मेज़र करके आप इसमें निशान लगा सकते हो। तो यहाँ मेरे मेज़रमेंट में आता है तेरह इंच, उसमें आधा इंच प्लस करके निशान लगाना है तो आता है साढ़े तेरह इंच। तो इसकी हम लंबाई रखने वाले हैं साढ़े तेरह इंच की। तो पहले एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। और अब इसमें गले की साइड से चार इंच पर एक निशान लगाना है नीचे की तरफ। ये वन फोर्थ इंच जो हमने एक्स्ट्रा छोड़ा था उसको छोड़ते हुए उसके बाद हमें चार इंच के ऊपर एक निशान लगाना है। और अब इंची टेप को शोल्डर के ऊपर से इस तरह से रखना है और जो नीचे की तरफ निशान लगाया है उससे मिलाना है और दस इंच पर एक निशान लगाकर सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और एक निशान हमें आर्म होल में लगाना है तो इस कोने से एक इंच पर एक निशान लगाना है और इसको हमें इस तरह से हल्का सा कर्व देते हुए जो एक इंच का निशान लगाया है वहाँ तक हमें इस तरह से मिलाना है। तो ये हमारे princess cut की शेप बनती है इस तरह से। और अब इसके नीचे से हमें डार्ट की चौड़ाई कितनी रखनी है उसके लिए सबसे पहले हमें मार्किंग करनी है नौ इंच पर, जितना हमने बस्ट साइज़ लिया उतना ही, और डेढ़ इंच ये एक्स्ट्रा सिलाई का रह गया।
और अब इन दोनों निशानों को ऊपर तक सीधा मिला देना है। तो अब नीचे की साइड एक डाट का निशान लगाएंगे। तो नीचे से इसकी पूरी चौड़ाई है नौ इंच, जिसमें से आधा इंच सिलाई में चला जाएगा तो साढ़े आठ इंच रहता है। और कमर का साइज है सात इंच, तो दोनों का डिफरेंस हुआ डेढ़ इंच। तो इधर की साइड हमें डेढ़ इंच का एक निशान लगाना है और ऊपर की साइड से जो दस इंच पर हमने निशान लगाया है वहाँ तक इसको हमें इस तरह से हल्का सा कर्व देते हुए मिलाना है और इसको हमें इस तरह से princess cut शेप देनी है। और अब गले की साइड से नीचे की तरफ हमें पॉइंट सेवन फाइव यानी थ्री फोर्थ इंच का एक निशान लगाना है और इसको तिरछा करके इस तरह से मिला देना है। और दूसरी साइड आर्म होल की साइड से नीचे की तरफ आधा इंच का एक निशान लगाना है और तिरछा मिला देना है। और अब इसकी हम cutting कर लेंगे। अब इस पार्ट की हमने cutting कर ली है। अब इसमें नीचे वाले तीरे की cutting करेंगे। तो कपड़े को एक बार हम सीधा कर लेते हैं। अब नीचे से जो तीरे की चौड़ाई होती है वो कम होती है, वो कमर के हिसाब से होती है। तो कमर यहाँ पे सात इंच है, तो सात इंच के अकॉर्डिंग ही हम इसको कम कर लेंगे इस तरह से किसका के। तो सात इंच प्लस डेढ़ इंच यानी साढ़े आठ इंच पर कर लेंगे इसको। अब यहाँ पे ऊपर से इसकी लंबाई है साढ़े तेरह इंच और पीछे की साइड का हिस्सा हमने cut किया था साढ़े चौदह इंच, तो दोनों का डिफरेंस होता है एक इंच। तो एक में हमें डेढ़ इंच प्लस करना है और ढाई इंच पर दोनों तरफ निशान लगा देना है। cutting करते वक्त यहाँ पर मेरा कैमरा पॉज हो गया था, तो मैं इस तीरे की cutting आपको पेपर पे बता रही हूँ। तो साइड में सबसे पहले वन फोर्थ इंच हमने एक्स्ट्रा निशान लगाया था हुकाई के लिए, वो लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और इसके बाद हमें कमर का निशान लगाना है। तो यहाँ पे कमर है सात इंच, अट्ठाईस का चौथाई होता है सात इंच, तो सात इंच पर निशान लगा देना है और डेढ़ इंच सिलाई के लिए मार्जिन का लेना है। तो ऊपर की साइड भी यही निशान लगा देना है और इन दोनों निशानों को सीधा सीधा मिला देना है आपस में। और अब इसकी हमें कितनी लंबाई लेनी है, जो तीरा है उसकी लंबाई कितनी लेनी है, तो वो लंबाई आएगी ढाई इंच। तो दोनों तरफ ढाई ढाई इंच का निशान लगा देना है और इन दोनों निशानों को आपस में सीधा मिला देना है। और इस तरफ से हमें इसमें एक इंच पर एक निशान लगाना है और इसके बाद ये सात इंच का लिया उसका बीच का निशान लगाना है, वन फोर्थ इंच इसको ऊपर करना है इस तरह से और इसको तिरछा हल्का सा कर्व देते हुए ऊपर तक मिला देना है। तो ये हमारा आगे का तीरा बनकर तैयार होता है इस तरह से। और अब इसकी भी हम cutting कर लेते हैं।